अपने इस वीडियो में बात करेंगे uttar pradesh SHIKSHA सेवा चयन आयोग से मिले एक अपडेट को लेकर के। जब हम लोकसभा चुनावों की बात करते हैं, उसके परिणामों को लेकर के बात करें, uttar pradesh में जिस तरीके से प्रदर्शन रहा है बीजेपी गवर्नमेंट का, उसके बाद से कहीं ना कहीं यहाँ पर सरकार जो है वह सचेत हुई है और अब युवाओं को लेकर के काफ़ी कुछ जागरूक है, उनके लिए काम करने को प्रतिबद्ध हो रही है। आप देखेंगे तो अभी तक चुनाव के बाद यहाँ पर एक अपडेट देखने को मिल रही है। 8 जून 2024 का एक नोटिस है uttar pradesh शासन शिक्षा शासन उच्च शिक्षा अनुभाग 5, और ये किसके संबंध में है आप देखेंगे इसमें लिखा हुआ है कि uttar pradesh शिक्षा सेवा चयन आयोग के उप सचिव के 4 पद ग्रेड भी दिया हुआ है सब कुछ को प्रतिनियुक्ति के माध्यम से भरे जाने हेतु आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप पर आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन पत्र प्राप्त होने की अंतिम तिथि विज्ञापन की तिथि से 21 दिन के भीतर होगी। अंतिम तिथि के पश्चात प्राप्त आवेदन पत्रों यानी बायोडाटा पर विचार नहीं किया जाएगा। तो अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अगर शिक्षक भर्ती देनी है, वो किसी भी लेवल का हो, आपका प्राथमिक से लेकर के हम उच्चतर स्तर की बात करें तो सबसे पहले आयोग का आना, सही तरीके से काम करना बहुत ज़रूरी है। और ऐसे में यहाँ पर आप 8 की नोटिस में देख पा रहे होंगे, अभी कल ही मीटिंग हुई है और कल में ही ये नोटिस आपका जो है वो जारी हुआ है कि जब हम बात करते हैं आपके उप सचिव पद के जो 4 पद हैं उनको भरे जाने की बात की गई है। सदस्य रहेंगे, सदस्य तो ऑलरेडी हैं, 12 सदस्यों की बात की जाए, यहाँ पर अध्यक्ष को लेकर के कवायद चल रही है, उप सचिव जो कर्मचारी हैं वो रहेंगे। ऐसे में जो आयोग है वह अच्छे तरीके से काम कर पाएगा। जब हम 8 जून 2024 के शाम में हुई मीटिंग को लेकर के बात करें, माननीय योगी आदित्यनाथ जी के साथ में जो अन्य कई सारे जो विभाग थे, उसके बाद से कहीं ना कहीं जो प्रक्रिया है वो उसमें तेज़ी देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप फ़िलहाल के लिए आपका काम ये है कि आप अपनी पढ़ाई पर अच्छी तरीके से अब ध्यान देना शुरू कर दें। एक दो सवाल और देखने को मिल रहे थे कि सर अब लग रहा है uttar pradesh में शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी, तो ऐसे में तैयारी यूपी की की जाए या फिर हम बिहार की बात करें तो देखिए बिहार शिक्षक भर्ती की बात करें तो परीक्षा आपकी जल्दी ही होने वाली है, जुलाई में ही। तो आप अभी फ़िलहाल के लिए अच्छी तरीके से, ऐसा कुछ नहीं है, जीके जीएस करंट अफेयर्स का कितना बड़ा पोर्शन है जो बिहार में पूछा जाता है, 40 मार्क्स का आपका यूपी में भी है, तो कुछ अलग से नहीं होता है जो आपसे पूछा जाएगा। तो आप अच्छी तरीके से भी बिहार के लिए तैयारी करें, आपको आ, जो कोशिश है वो सब जगह करनी चाहिए, ठीक है। बाकी अभी चूँकि जो सामने अवसर है उसे आप ऐसे में कहीं ना कहीं कोशिश करें वहाँ पर शामिल होने का, वहाँ पर पास होने के लिए। बाकी यूपी में जब भी भर्ती आएगी तो उसका तो फ़ायदा आपको होगा ही, जो भी आप यहाँ से पढ़ेंगे। बाकी डिटेल्स यहाँ पर दी हुई हैं। एक और वीडियो के साथ में आपसे मुलाकात होगी जल्दी ही। शुक्रिया आप सभी का।